अस्सलाम वालेकुम, good morning, good afternoon, good evening. तो प्यारे प्यारे व्यूअर्स, आप सबकी दुआओं से मैं बहुत ज़्यादा सेहतयाब हूँ। आप लोगों ने मेरे लिए बहुत सारी दुआएं की हैं, इसलिए मैं जल्दी से ठीक हो गई हूँ और इसीलिए मैं कुछ दिन से वीडियो अपलोड नहीं कर रही थी। तो जो व्यूअर्स मुझे डेली वॉच करते हैं उनको से मैं माफ़ी मांगना चाहूँगी कि मैं वीडियो नहीं अपलोड कर पा रही थी, लेकिन इंशाअल्लाह आज से मैं डेली वीडियो अपलोड्स करूँगी। तो आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ इफ़तार स्पेशल या समझ लीजिए सहरी स्पेशल आप सभी के लिए vermicelli की रेसिपी। मुझे ना सहरी में या इफ़तार के वक्त मीठा खाना बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इस रेसिपी को मैं ज़रूर ट्राई करती हूँ। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमने इसको कैसे बनाया है। मैंने लिया है यहाँ पर एक कढ़ाई, कढ़ाई में लिया है मैंने वन टीस्पून देसी घी और देसी घी जैसे ही हमारा मेल्ट हो जाएगा तो इसमें हम रोस्ट करेंगे कुछ हमारे पास थे ड्राई फ्रूट्स, जिसमें है चार से पाँच बादाम, चार से पाँच काजू और चार से पाँच ही मैंने लिए थे और अखरोट, और उनको बीच में से कट कर लिया है बारीक बारीक कट करके। इसे हमें देसी घी में रोस्ट करना है हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक। जैसे ही ये गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तो इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे। फिर चेक करेंगे हम अपना नेक्स्ट प्रोसेस। तो देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, इन्हें अब हम बाहर निकाल लेते हैं। जब ये सारे बाहर निकल जाएंगे तो हम फिर से इसी सेम कढ़ाई में ऐड करेंगे वन टीस्पून देसी घी और देसी घी ऐड करने के बाद इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून देसी घी। देसी घी ऐड करने के बाद इसमें ऐड करेंगे हम vermicelli, जो कि है दो पैकेट। मैंने यहाँ पर इस कंपनी के लिए, आप चाहे तो खुले हुए भी मिलते हैं मार्केट में, वो भी ले सकते हैं, या किसी और कंपनी का आप जो पसंद करते हैं वो vermicelli भी ले सकते हैं, जिसे हम जवे भी कहते हैं। तो यह हमारे सूजी के जवे हैं और इन्हें हम रोस्ट करेंगे। इनको हमें डार्क ब्राउन रोस्ट करना है, तो हाई फ्लेम पर इसको मैं रोस्ट करूँगी और कंटिन्यू इसे चलाती रहूँगी। अगर आप इसे कंटिन्यू नहीं नहीं चलाएंगे तो ये जो आपके एक तरफ से ही काले हो जाएंगे, तो ये जल भी सकते हैं। तो इसलिए हम इसे तीन से चार मिनट तक कंटिन्यू चलाएंगे, देसी घी में ऐसे ही रोस्ट करेंगे। <coughs> अभी भी देखिए मुझे बहुत ज़्यादा कफ़ हो रहा है, लेकिन मुझे आप लोगों की बहुत ज़्यादा फ़िक्र थी और एक व्यूअर्स की फरमाइश थी कि मैं उन्हें कुछ अलग सी खीर की रेसिपी बताऊं। तो ये मेरी पसंदीदा vermicelli की खीर है। आप इसे इफ़्तार में या सहरी में ज़रूर ट्राई करिएगा, तो बहुत ही मज़े की लगती है। तो इसको हमें देखिए अभी हल्की लाइट गोल्डन ब्राउन हुई है, इसे हमें डार्क गोल्डन ब्राउन करना है। तो देखिए ये गोल्डन ब्राउन हो चुकी है।
इसको अब हम निकाल लेते हैं। जितनी भी हमने इसे गोल्डन ब्राउन करनी थी उतनी ये हो चुकी है और इन सभी को हम निकाल लेते हैं। तो vermicelli में ना हम दूध की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा ऐड करते हैं। तो सेम कढ़ाई में मैंने दोबारा से वन टीस्पून देसी घी ऐड किया है और इसमें ऐड कर रही हूँ मैं दो क्रश की हुई हरी इलायची और एक लीटर दूध। और दूध को हमें काफ़ी अच्छे से पकाना है। तो दूध में जब तक बॉयल आता है तब तक हम इसको अच्छे से पकाएंगे बॉयल होने तक, और फिर इसमें फ्राई की हुई अपनी vermicelli को ऐड कर देंगे। तो देखिए दूध बहुत अच्छे से बॉयल होने लगा है और इसमें ऐड करेंगे हम फोर बड़े चम्मच के हिसाब से मैंने चीनी ऐड की है। मीठा थोड़ा मैं लाइट पसंद करती हूँ, अगर आप ज़्यादा पसंद करते हैं तो क्वांटिटी शुगर की ऐड कर सकते हैं ज़्यादा, और अपने हिसाब से ही शुगर को ऐड करिए जितनी आपको लगता है कि एक लीटर में ज़रूरत है। तो मैंने बड़े चम्मच के हिसाब से चार टीस्पून शुगर ऐड की थी और दूध को काफ़ी अच्छे से उबाला था। अब इसे हम पाँच मिनट तक उबालेंगे हाई फ्लेम पर। और याद रखिएगा जो vermicelli होती है ना वो ठंडी होने पर दूध को ऑब्ज़र्व कर लेती है और बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है। तो इस पर पाँच मिनट बाद आप फ्लेम को बंद कर दें। तो देखिए इतनी गाढ़ी हो चुकी है। मैं फ्लेम को बंद कर देती हूँ और ठंडी होने पर ये और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। मैं आपको दिखाऊंगी कि कितनी गाढ़ी हो जाती है। और ठंडी होने के बाद ही आप इसे खाएँ तो ये बहुत ही अच्छी लगती है। तो vermicelli हमारी पक चुकी है। इसको मैं एक साइड रख देती हूँ दस मिनट के लिए ठंडा होने के लिए, और रेसिपी हमारी बनकर तैयार है। तो रेसिपी बनकर तैयार है हमारी। इसमें लास्ट में गार्निशिंग कर देंगे ड्राई फ्रूट से जो हमने रोस्ट किए थे। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे comment में ज़रूर बताएं। फिर से लेकर आऊँगी आप सभी के लिए ऐसी ही कोई मज़ेदार रेसिपी, इंस्टेंट रेसिपी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।